फुल्की कमजोरी के साथ बाजार के हफ्ते की शुरुआत के हैं आसार और कमजोर शुरुआत के बाद बाजार का डायरेक्शन क्या रहेगा, क्या रहेगी रेंज, और ये हफ्ता है ढेर सारी खबरों वाला और इस खबरों वाले एक्शन के साथ स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। फॉर अ चेंज दीप आज कोची से मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। कोची कहां से पहुंच गए सर? और बड़ा इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड भी आपका लग रहा है, ये कहां चले गए आप?
बिल्कुल दीप, आ, कुछ फैमिली फंक्शंस हैं, वेडिंग्स का सीजन है, शादियों का, तो मैंने कहा कि चलिए एक कोचिंग की यात्रा भी हो जाए और आ, साथ ही साथ चूंकि बाजारों का मूड माहौल जो है उसके साथ साथ थोड़ा शो भी यहाँ से समय बीच बीच में निकाल के कर लिया जाए। तो जो कहते हैं ना कि वो मानसून की शुरुआत केरल से होती है, वो यहाँ आने के बाद पता चल रहा है वाकई में।
बिल्कुल।
यहाँ ऐसा लगेगा कि जो मुंबई में हमारे पीक सीजन में मानसून जैसा होता है, लगातार झमाझम बारिश, वैसा माहौल इस वक्त है कोचीन में है।
हम्म।
तो बहुत ही प्यारा मौसम है और वाकई में बेहद खूबसूरत शहर है।
बिल्कुल, तो हॉलिडे डेस्टिनेशन पर है अनिल जी, पर हॉलिडे मूड अभी हम आने नहीं दे सकते हैं क्योंकि मंडे है और हफ्ते की करनी है शुरुआत। जानना है अनिल जी से कि कहां पर है उनकी नजर और इस हफ्ते कैसे रहेगी बाजार की चाल। आइए सबसे पहले एक बार देख लेते हैं कि कुछ बड़ी बातें, इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स आज के लिए कौन से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सबसे पहले तो अमेरिकी बाजार फ्राइडे को जो रैली आई थी, रिबाउंड रैली, उस पर ब्रेक लगते हुए दिखा। भारी गिरावट नहीं थी, पर हाँ डाउ साढ़े तीन सौ अंक फिसला। आईटी शेयर्स में आपने कमजोरी जरूर बनते हुए देखी थी, ढाई परसेंट नैस्डैक नीचे था। आज की बड़ी खबर है तेल को लेकर, जो थोड़ी राहत हमने देखी थी, डिप हुआ था 110 तक आ गया था, वापस उछलकर 120 के पार है। तीन महीने की ऊंचाई पर तेल के दाम है। और यही नहीं, सऊदी अरेबिया ने एशिया के लिए, भारत के लिए जो कच्चे तेल के दाम है वो भी बढ़ा दिए हैं। थोड़ी कमजोरी आ रही है एसजीएक्स Nifty पर। बाकी एशिया के बाजार अभी भी ठीक ठाक होल्ड आउट कर रहे हैं। हमारा एसजीएक्स हल्का सुस्त है, बट निचले स्तरों से थोड़ा रिकवर भी हुआ है, तो वहां पर रखिए नजर। और साथ ही एक्शन पैक्ड हफ्ता है ग्लोबल बाजारों के लिए, हमारे बाजारों के लिए कई सारे डेटा और इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं और हमारे लिए ऑफकोर्स सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट रहेगा आरबीआई की पॉलिसी। आज से एमपीसी की बैठक शुरू हो रही है और आठ तारीख यानी कि परसों आएगी पॉलिसी, उस पर भी हमारी पूरी कवरेज जारी रहेगी। अनिल सर, एक बार जरा ग्लोबल मार्केट से ही बात कर लेते हैं, फिर ये इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं और बाजार पर जो आपका नजरिया वो भी जानेंगे। बट एक अच्छा रिबाउंड आया था mid week last week, Friday को वो थोड़ा टूटते हुए दिखा, कुछ ऐसे ट्रिगर्स तो नहीं दिखे फ्राइडे की सुस्ती के, बट थोड़ा कमजोर है बाजार। एंड मोर इंपॉर्टेंटली सर, कच्चा तेल वापस उबल कर आ रहा है, थोड़ा गिरा था, थोड़ी राहत आई थी, अब ये वापस तीन महीने की ऊंचाई पर।
जी दीप, ये थोड़ी सी चिंता की बात है कच्चे तेल में जो बढ़त हुई है और बढ़त के पीछे कारण भी होते हैं कि सऊदी अरब की तरफ से और बाकी देशों की तरफ से एशियाई देशों को थोड़ा महंगा कच्चा तेल बेचने की जो बात कही जा रही थी, हालांकि ये अंदाज़ा था कि ऐसा महंगा कच्चा तेल बेचने की बात होगी, लेकिन जितना अंदाजा था उससे कहीं ज़्यादा थोड़ी सी बढ़त आती हुई दिखी। और एक सबसे बड़ी चिंता की बात दीप ये कि कच्चा तेल निचले स्तरों पर टिक नहीं रहा है। जैसे ही किसी वजह से हल्का फुल्का करेक्शन आता है, पिछली बार ऐसा लगा कि वो मंथली एक्सपायरी के पहले कच्चा तेल 122 124 डॉलर की रेंज में पहुंच गया, जैसे एक्सपायरी खत्म हुई तुरंत ही नेक्स्ट डे 116 डॉलर पर आ गया, 3-4 डॉलर का एडजस्टमेंट था, 3-4 डॉलर गिर गया, तो ऐसा लगा कि चलिए आर्टिफिशियल था, लेकिन नीचे से वापस ऊपर आने में भी कच्चे तेल को ज़्यादा वक्त नहीं लग रहा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि जो प्रोडक्शन है वो साढ़े छः लाख बैरल प्रतिदिन बढ़ाने के ओपेक प्लस के फैसले के बावजूद अगर कच्चा तेल नीचे नहीं रुक रहा और ऊपर आ रहा है तो ये थोड़ी सी चिंता की बात है। इसका मतलब है कि अंडर करंट जो कच्चे तेल में वो तेजी का या मजबूती का नजर आता है और वो हमारे लिए ठीक नहीं है, हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ाने के लिहाज से ठीक नहीं है। तो पहली चीज़ तो ग्लोबली हमारे लिए ये चिंता की बात है क्या कच्चा तेल नीचे स्तरों पर नहीं टिक रहा और ऊपर आ रहा है। दूसरी चिंता की बात अमेरिकी बाजारों को लेकर है। जब हम बंद हुए तो अमेरिकी बाजार, अमेरिकी फ्यूचर्स मुश्किल से 70-80 पॉइंट नीचे थे, कोई खास कमजोरी वाला आ, संकेत नहीं था। वो याद है अच्छे से, वो भी याद इसलिए दीप कि नैस्डैक और डाउ दोनों के फ्यूचर्स बराबर बराबर 70-70 पॉइंट नीचे थे, तो उसके मुकाबले में आप देखेंगे तो 300-300 पॉइंट से ज़्यादा की कमजोरी अमेरिकी बाजारों में जो हुई है वो थोड़ी उम्मीद से ज़्यादा होती हुई दिखी है, तो वो एक चिंता की बात दूसरी है। रहा सवाल ग्लोबल मार्केट्स के एक्शन का, आपको याद होगा लगातार हम ये कह रहे थे कि इकतीस हज़ार, इकतीस हज़ार दो सौ के आसपास डाउ को बहुत मजबूत सपोर्ट, सपोर्ट है और 33,500 के आसपास तक की यात्रा डाउ करना चाहिए और वो तैंतीस हज़ार तीन सौ, चार सौ तक डाउ पहुंच कर आया है, लगभग लगभग तैंतीस पाँच सौ के आसपास। तो हल्का फुल्का करेक्शन डाउ के लिए भी ऊपरी रेंज पर आना वाजिब है। तो ओवरऑल इन संकेतों को मिलाकर आप देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट से जो संकेत है वो तो हल्की सी कमजोरी की तरफ ही है, थोड़ा सा रुकावट के है। ये नहीं कह सकते कि यू टर्न हो गया है, बहुत ज़्यादा गिरेंगे या बहुत ज़्यादा खराबी वाले संकेत है, लेकिन हफ्ते की शुरुआत करने के लिए जो, जो कुछ आपको चाहिए ग्लोबली उसमें कोई अच्छा नहीं दिख रहा है। डॉलर इंडेक्स थोड़ा सा मजबूत होकर आया है, 102 डॉलर के आसपास वापस से डॉलर इंडेक्स होता हुआ दिख रहा है। हालांकि बहुत चिंता की बात नहीं है। प्रॉब्लम मालूम है क्या है कि खराब बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं है, बहुत ज़्यादा खराब हो ऐसा कुछ नहीं है, पॉजिटिव बिल्कुल भी नहीं है और हल्के हल्के से नेगेटिव साइड में, तो तीन चार फैक्टर मिलके थोड़े थोड़े नेगेटिव हो रहे हैं और बस वही थोड़ी सी चिंता की बात होती दिख रही है। अच्छी बात एक ही है दीप, आज सुबह ग्लोबल संकेतों में कि धीमे धीमे डाउ फ्यूचर्स अपनी मजबूती बढ़ाने का काम कर रहे हैं और अब डाउ फ्यूचर्स लगभग सवा सौ पॉइंट ऊपर है। तो अगर हमारे बाजारों के खुलने के पहले डाउ फ्यूचर्स की रिकवरी आ जाती है तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। और डाउ फ्यूचर्स अगर रिकवर नहीं होते तो थोड़े से दबाव में हम रहेंगे। शुक्रवार को कुछ हल्का फुल्का हमारा, हमारा अंदाजा था कि अमेरिकी बाजार कमज़ोर होंगे और हम भी दिन के निचले स्तरों के आसपास जाकर बंद होते हुए दिखे, लेकिन ओवरऑल आज के सेशन के लिए संकेत हल्के से नेगेटिव साइड पर आप ग्लोबल मार्केट ग्लोबल मार्केट से मानकर चल सकते हैं सारे मिलाकर। ये तो हो गए आज के संकेतों की बात। अब दीप, ये हफ्ता ग्लोबल मार्केट्स के लिहाज से और हमारे लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पेशली ग्लोबल मार्केट्स में ढेर सारी खबरें, ढेर सारे डेटा, ढेर सारी मीटिंग्स होने जा रही हैं, एक के बाद एक डेटा आएंगे। तो इस हफ्ते पूरे ग्लोबल मार्केट्स खबरों के और डेटा के दम पर काफ़ी उछल कूद करते हुए आपको नजर आएंगे। तो मतलब ये वो जो है ना हफ्ता पाँच सात दिन हमारे जो बड़ी शांति के निकले कि चलो जो होना था हो गया, अब आराम करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मुझे लगता है अब वापस से हम थोड़े वोलेटाइल ट्रेड की तरफ बढ़ सकते हैं। इस हफ्ते आपको खबरों के दम पर, डेटा के दम पर एक्शन थोड़ा ऊपर नीचे की तरफ होता हुआ नजर आएगा। जी दीप।
एब्सोल्युटली, तो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं सर इस हफ्ते। हाँ, हमारी भी आरबीआई की पॉलिसी है और मुझे याद है सर, आपने तो खैर पिछले महीने कर दिया था जब वो सरप्राइज रेट हाइक आया था कि आने वाली एक दो पॉलिसीज में भी आप बड़े रेट हाइक एक्सपेक्ट करें, और अब जिस तरह से तेल बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, बड़े रेट हाइक के लिए तैयार हो जाए बाजार सर?
आ, बड़े से मतलब आपका क्या है, वो बड़ी चीज़ें हैं। अगर बड़े से मतलब आधा परसेंट है तो हाँ बड़े रेट हाइक के लिए तैयार हो जाइए। बड़े रेट हाइक का मतलब ये कि जितना हम सोच रहे हैं उससे ज़्यादा बड़ा हो रहा है तो हो सकता ना भी हो। सी आधा परसेंट बढ़ना है ये तो दीप आपको हमें सबको पता है, ये तो पूरी तरह से प्राइस में डिस्काउंटेड भी है। अब पौन परसेंट बढ़ता है तो उसको लेकर आम राय नहीं है, पौन परसेंट ब्याज दरें बढ़ती तो उसको लेकर आम राय नहीं है। तो अगर पौन परसेंट बढ़ा तो थोड़ा झटका लग सकता है, लेकिन अगर पौन परसेंट बढ़ाने के साथ आरबीआई गवर्नर कहे कि अब हमें बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, आगे हम आराम से देखेंगे। आपने देखा होगा पिछली बार ब्याज दरें बढ़ने के बाद जो पॉलिसी में स्टेटमेंट आए थे वो स्टेटमेंट साफ तौर पे ये बता रहे थे कि आगे भी आरबीआई को एग्रेसिवली ब्याज दरें काटनी पड़ सकती है, करेक्ट, मिड टर्म पॉलिसी के बाद। लेकिन उसके बाद आरबीआई गवर्नर साहब के जो बयान आए उन बयानों को अगर आप पढ़े तो वो इतने हॉकिश थे नहीं। उन्हें लगा कि जो हमने एक एक्शन ले लिया है और अगला एक्शन जो हम लेंगे अभी जून की पॉलिसी में, उसके बाद लगता है कि हम काफ़ी हद तक कंट्रोल में ले लेंगे महंगाई को। सो अब आधा परसेंट तक ठीक है, पौन परसेंट हुआ और उसके बाद गवर्नर साहब और चिंतित दिखे तो मामला गड़बड़ है। पौन परसेंट हुआ और गवर्नर साहब कहे कि डरने की ज़रूरत नहीं है, शायद अब और ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े, तो हम न्यूट्रल से हल्के नेगेटिव है। आधा परसेंट ही ब्याज दरें बढ़ाएं और थोड़ा ख़राब बोले तो भी हमने हल्के से नेगेटिव से न्यूट्रल है, और आधा परसेंट ब्याज दरें बढ़ाएं और अच्छा अच्छा बोल दे कि भाई चलो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इतनी बढ़ाने की ज़रूरत है, इसके बाद हम कंट्रोल में ले लेंगे, तो शायद हम अच्छा हो जाए। तो अल्टीमेटली दोनों का कॉम्बिनेशन देखना पड़ेगा, एक्शन और साथ ही साथ ही कमेंट्री, क्या कर रहे हैं और क्या बोल रहे हैं। सो, अगर खाली रेट्स के लिहाज से देखें तो हम काफ़ी हद तक अपने आप को बैलेंस कर चुके हैं कि आधा परसेंट तो मिनिमम बढ़नी है और पौन परसेंट के लिए भी मार्केट कहीं ना कहीं आंशिक रूप से मानसिक रूप से तैयार है। सो, मुझे लगता है, लेकिन हाँ इस हफ्ते की बड़ी इवेंट यही है। और देखिए अभी दीप एक और चीज़ क्या है, पूरे दुनिया भर में आप देखिए सारे बाजार किस चीज़ पे ट्रेड कर रहे हैं, कोई कंपनी के अर्निंग्स पे नहीं, कोई कंपनियों के मैनेजमेंट की कमेंट्री पे नहीं, उससे बाजार का कोई खास लेना देना नहीं है। हाँ, उस पर्टिकुलर स्टॉक पे एक्शन आ जाएगा, असर आ जाएगा, लेकिन ओवरऑल पूरी दुनिया भर के बाजार, चाहे वो तेजी का व्यू बनाने वाले लोग हो, चाहे मंदी का व्यू बनाने वाले लोग हो, क्लियर कट उनका व्यू एक ही तरफ है और वो है इकोनॉमिक डेटा पर। तो इसलिए महंगाई, ब्याज दरें, लिक्विडिटी इस वक्त मार्केट के लिए और दुनिया भर के सेंट्रल बैंक्स के लिए, दुनिया भर की सरकारों के लिए सबसे बड़ा विषय है। और I am sure उसी लिहाज से आठ तारीख को जब पॉलिसी का फैसला आएगा बुधवार को, तब मेरे ख्याल से बाजार अगला डायरेक्शन लेने की कोशिश करेंगे। तो आई थिंक मिड टर्म ब्याज दरें बढ़ाने के बाद, मिड टर्म पॉलिसी में ब्याज दरें बढ़ाने के बाद ये वाली पॉलिसी दीप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं सबसे ज़्यादा। इस पॉलिसी को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि बाजार के लिए, इकोनॉमी के लिए ये पॉलिसी आगे आपको एक बड़ा ब्रॉड गाइडेंस देगी, जिसके दम पर आपको डिसाइड करना है कि आप, आपको अपने पोर्टफोलियो को किस तरह से मैनेज करना है, कितना तेजी सोचना है, कितना मंदी सोचना है, कम करना है, ज़्यादा करना है, चिंता की कितनी बात है। आई थिंक ये पॉलिसी मेक और ब्रेक वाली होगी। जी।
हम्म, तो इंपॉर्टेंट पॉलिसी है मेक और ब्रेक। दरों के लिहाज से तो है ही, आधा परसेंट के लिए बाजार तैयार है, पौन परसेंट के लिए भी आ, उतनी परेशानी नहीं होगी बाजार को, बट कमेंट्री कैसी रहती है आगे की, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और सर कमेंट्री की बात करी तो ऑफकोर्स आपकी आज की स्ट्रैटेजी तो लेनी ही है, पूरे बाजार के हफ्ते का भी ट्रेंड समझना है, बट जो हमें लग रहा था फ्राइडे के शानदार गैप अप के बाद कि शायद आज अब ट्रेंड बदल सकता है, फाइनली न्यूट्रल में आ सकता है, फ्राइडे की क्लोजिंग ने तो वो सेंटिमेंट खराब कर दिया, तो ट्रेंड अभी भी फिर नेगेटिव ही रहेगा सर बाजार का?
दीप देखो, सेंचुरी तो सौ रन पे ही होती है ना। आप ये कहें कि मैं मैं आठ बार, दस बार, नब्बे से निन्यानवे के बीच में रन बनाऊं, या तो नॉट आउट रहूं या आउट हो जाऊं, उसको मतलब मतलब मैंने एक या दो सेंचुरी तो मान लो, मतलब मैं नर्वस नाइन्टी में आउट हो गया या नाइन्टी नाइन पे जाकर नॉट आउट रह गया, उसके बाद या तो रन पूरे बन गए, जीत गए, या फिर बॉल्स नहीं बची, लेकिन सेंचुरी तो सौ पे ही होती, करेक्ट।
एब्सोल्युटली।
सेम अगर सोलह सात सौ के ऊपर बंद नहीं हुआ तो नहीं हुआ, नंबर की इंपॉर्टेंस है, इसलिए हम इंतजार कर रहे थे। नहीं तो मैं सोलह हज़ार छः सौ इकसठ पर एक क्लोजिंग मिली, उसके बाद आपको सोलह हज़ार छः सौ अट्ठाईस पर मिली, सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर दिन के दौरान निकले भी, तो हम चाहते तो उसको सोलह छः सौ पचहत्तर, सोलह सात सौ के आसपास की ऊपर, इसके ऊपर की क्लोजिंग मानकर कर सकते थे, लेकिन शुक्रवार का सेशन थोड़ा निराशा वाला रहा, इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि वो एक बहुत ही बढ़िया दिन था जिस दिन आप अपने रेंज से ब्रेकआउट दे सकते थे, पहली चीज़। दूसरा, ट्रेंड आपका नेगेटिव से न्यूट्रल हो सकता था, और 16,800 के आसपास पहुंचने के बाद अगर आप क्लोजिंग बेसिस पे 16,700 होल्ड न कर तो वो वो थोड़ी चिंता की बात है। राहत की बात सिर्फ इतना कह सकते हैं कि 16,500 जो क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस निकल कर आता है, आप उसके नीचे बंद नहीं हुए, उसके काफ़ी ऊपर बंद हुए, तो शॉर्ट टर्म ट्रेंड आपका बिगड़ा नहीं है, बिल्कुल नहीं बिगड़ा है। लेकिन जो बड़े ट्रेंड पर आपके ट्रेंड पॉजिटिव से न्यूट्रल, न्यूट्रल से नेगेटिव होता है, और उसके बाद नेगेटिव से न्यूट्रल और न्यूट्रल से पॉजिटिव होता है, तो नेगेटिव से न्यूट्रल होने के लिए जो हमें 16,700 के ऊपर की या सोलह छह सौ पचहत्तर मिनिमम उसके ऊपर की जो क्लोजिंग चाहिए वो क्लोजिंग मिस हो गई। तो आई थिंक दीप मुझे लगता है कि इंतज़ार करना पड़ेगा, इसलिए आज फिर से मैंने ट्रेंड नेगेटिव ही रखा है। पिछले तीन दिनों से मूड माहौल ठीक है, फिर भी मैं इसी बात का इंतज़ार कर रहा हूँ कि एक बार सोलह सात सौ के ऊपर बंद तो हो जाए। तो देखते हैं अब वो क्लोजिंग, अब नेचुरली आज जिस तरह का मूड माहौल है, आज तो हम सोच नहीं रहे हैं कि सोलह सात सौ के ऊपर की मिल जाए, लेकिन यू नेवर नो, मिल जाए। डाउ फ्यूचर्स ढाई सौ तीन सौ पॉइंट आप ऊपर करवा दीजिए, कौन जाने हम अच्छे बंद हो जाए। देखिए ऐसा भी नहीं कि बहुत ख़राब बंद हुए हैं, सोलह पाँच सौ के ऊपर आप लगातार बंद हो रहे हैं। मेरे ख्याल से पूरा पिछला हफ्ता दीप, हाँ पूरे पाँच दिन आप सोलह पाँच सौ के ऊपर बंद हुए। लोएस्ट क्लोजिंग आपकी सोलह पाँच सौ बाईस है पिछले हफ्ते की। सो ऐसे हम बुरे तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी रेंज के ऊपर ब्रेकआउट निकल के सोलह सात सौ को पार करके सत्रह हज़ार के बारे में हम सोचे कि हम सत्रह हज़ार जाएंगे, उसके लिए एक बढ़िया क्लोजिंग चाहिए सोलह छः सौ पचहत्तर, सोलह सात सौ की। अगर आज मिल जाए तो कहने क्या, हफ्ते के पहले दिन वो कहते थे कि अगर आपने इनिंग की शुरुआत की, ट्वेंटी ट्वेंटी खेल रहे हो और पहले ही ओवर में या तो आप मेडन निकाल दो या एक दो रन निकालो तो बॉलर हावी हो जाता है, और यही अगर आपने पहले ओवर में बारह पंद्रह रन मार दिए तो फिर बैट्समैन हावी हो जाता है। तो हफ्ते का पहला दिन है, अगर तेजी करने वाले आज नीचे खुलकर गैप से रिवर्स करके एकदम मजबूती से ऊपर आ जाए और क्लोजिंग सोलह छः सौ इकसठ के ऊपर दे दे, मजा आ जाए। कहना ही क्या, क्यों नहीं हो सकता, होने में सब कुछ हो सकता है दीप।
बिल्कुल सर, तो एज ऑलवेज बाजार की शुरुआत तो इंपॉर्टेंट है, बट कैसे बाजार क्लोज होंगे वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आज के लिए भी। तो आइए सर फिर बताएं आज का एक्शन कैसे रहेगा, क्या कह रहे हैं आज के संकेत?
संकेत दीप देखिए, ग्लोबल तो नेगेटिव साइड पर ही है, ठीक है। एफ आई के संकेत भी पॉजिटिव होते होते रह गए, नेगेटिव साइड पर फिर से आ गए। घरेलू फंड्स अपनी ताकत के हिसाब से और जितनी सप्लाई आती है उतनी एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं। सो शुक्रवार को ऐसा लगा था कि उन्होंने खरीदारी से हाथ थोड़ा रोका है, लेकिन एफ आई की बिकवाली भी छोटी थी। तो आज जो संकेत है घरेलू फंड्स के वो पॉजिटिव साइड पर अच्छी खरीदारी उनकी तरफ से होती हुई दिखी है। वायदा कारोबार के संकेत पॉजिटिव से न्यूट्रल हुए हैं, क्योंकि थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग वगैरह का जो सहारा था वो हो गया, अब न्यूट्रल है। सेंटिमेंट नहीं, वायदा कारोबार के संकेत तो न्यूट्रल ही थे और आज भी न्यूट्रल है। सेंटिमेंट पॉजिटिव से थोड़ा न्यूट्रल हुआ है, ट्रेंड अभी भी नेगेटिव बना है जब तक कि हम सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर बंद नहीं होते हैं तो। तो ये सारे संकेत है आज के लिए। अब आइए आपको मैं कुछ सपोर्ट्स के बारे में बता दूं। Nifty के लिए पहला सपोर्ट जोन जो है वो सोलह चार सौ पचास से सोलह पाँच सौ पच्चीस के बीच में आता है। सोलह पाँच सौ पच्चीस आपका शुक्रवार का लो भी नहीं, शुक्रवार का नहीं, पिछले हफ्ते की लोएस्ट क्लोजिंग है, तो ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है पहली रेंज, और इस रेंज को होल्ड करने की कोशिश Nifty करेगा। इसके नीचे सोलह हज़ार दो सौ पचहत्तर, सोलह हज़ार तीन सौ पचास ये आपके लिए मजबूत खरीदारी की जगह होगी और इस रेंज में अगर Nifty आता है तो डेफिनेटली खरीदना चाहिए। पंद्रह हज़ार सात सौ चालीस से सोलह हज़ार आठ सौ या सोलह सात सौ चालीस मान लें, मतलब हज़ार पॉइंट की तेजी होने के बाद अगर आप वहाँ से आप चार सौ पॉइंट कमज़ोर हो जाते हैं तो ये आपको खरीदारी का चार सौ पाँच सौ पॉइंट नीचे आने पर खरीदारी का बहुत बढ़िया मौका देता है वापस से रिकवरी के लिहाज से। तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन जगह है खरीदने के लिए सोलह दो सौ पचहत्तर, सोलह तीन सौ पचास।
हायर साइड पे जहां हम बंद हुए सोलह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर से लेकर सोलह हज़ार छः सौ पचास, ये हल्की फुल्की रुकावट की जगह है, इसको पार करके निकले तो सोलह सात सौ, सोलह आठ सौ जो कि आपके शुक्रवार के हाइज लेवल भी है, इस रेंज में आपको प्रॉफिट बुकिंग आती दिखेगी। बैंक Nifty पैंतीस हज़ार एक सौ तुरंत सपोर्ट के आसपास है, पैंतीस हज़ार तीन सौ के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के आसपास हम बंद हुए। क्लोजिंग बेसिस पे हल्की सी खराब क्लोजिंग बैंक Nifty में हुई, बहुत खराब नहीं कहूँगा, हल्की सी खराब। हल्की सी खराब से मतलब ये है मेरा दीप कि पिछले हफ्ते के लोअर लेवल के आसपास बैंक Nifty जाकर बंद होता हुआ दिखा है। तो पैंतीस हज़ार एक सौ के नीचे जो सपोर्ट रेंज इंपॉर्टेंट निकल कर आती है वो है चौंतीस छः सौ, चौंतीस आठ सौ, ये रेंज है जिसके ऊपर ब्रेकआउट दिया तो पहला और मजबूत सपोर्ट ये निकल कर आएगा। इसके नीचे जाने की संभावना कम है, अगर पहुंचे तो चौंतीस चार सौ पच्चीस, चौंतीस पाँच सौ पच्चीस आपके लिए स्ट्रॉन्ग खरीदारी की जगह होगी। अब आइए ऊपर की तरफ, पैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस, पैंतीस हज़ार सात सौ पचास बैंक Nifty पर पहली वो रेंज है जहां तक पहुंचकर प्रॉफिट बुकिंग आती दिखेगी और इसके पार निकले तो पैंतीस आठ सौ पच्चीस, पैंतीस नौ सौ पचास वो रेंज है जहां पर बिकवाली की बढ़िया जगह मिलेगी। तो आज दीप लेवल्स बड़े आराम से और क्रिस्टल क्लियर निकल कर आए, क्योंकि पिछले पूरे हफ्ते बाजार की रेंज थोड़ी छोटी रही है, तो उस लिहाज से लेवल्स बहुत ही आसानी से और बढ़िया निकल कर आते दिखे। जी
बिल्कुल, तो चलिए क्लियर लेवल्स हैं हमारे सामने आज के लिए, बड़े वाले आपको कहां पर रखनी है नजर। सर सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहां दिख रहे हैं आज के लिए?
Nifty के लिए सपोर्ट आप बंद हुए हैं पंद्रह सोलह हज़ार पाँच सौ चौरासी, जिसको मैं राउंड फिगर में सोलह पाँच सौ पचहत्तर मानो, इसके ठीक नीचे सोलह पाँच सौ पच्चीस, सोलह चार सौ पचास, सोलह चार सौ, ये तीन विजिबल सपोर्ट है। इसके नीचे जाने की संभावना कम है, नोट करके रखने के लिए ठीक है। सोलह तीन सौ पचास, सोलह दो सौ पचहत्तर और सोलह दो सौ पच्चीस। दीप आज इंटरेस्टिंगली लगभग लगभग सारे लेवल Nifty और बैंक Nifty में छः छः लेवल ही आए। छः लेवल मतलब मिनिमम ही आते हैं, आमतौर पर छः से कम लेवल आते नहीं है। तो छः लेवल आए, इसका मतलब ये कि मार्केट रेंज बाउंड है, बहुत उतार चढ़ाव उठापटक करेगा Nifty के और Sensex के लिहाज से इसकी संभावना थोड़ी सी कम दिख रही है इंट्राडे में। हायर साइड पर सोलह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर जिसके आसपास आप बंद हुए हैं, सोलह छः सौ पच्चीस, छः सौ पचास और छः सौ नब्बे, तीन ये छोटे लेवल है। उसके बाद सात सौ पचास और सात सौ नब्बे के लेवल निकल कर आते हैं Nifty में, जो कि शुक्रवार के हाई लेवल भी आपका सोलह हज़ार सात सौ तिरानवे का है। अब आइए बैंक Nifty पैंतीस हज़ार तीन सौ के आसपास आप बंद हुए हैं। पहला सपोर्ट आपका पैंतीस हज़ार एक सौ, इसके ठीक नीचे चौंतीस नौ सौ पचास, चौंतीस आठ सौ, चौंतीस छः सौ, चौंतीस पाँच सौ पच्चीस और चौंतीस चार सौ पच्चीस, ये फाइनल लेवल्स हैं आज के लिए Nifty पे नीचे की तरफ। बैंक Nifty, माफ़ कीजिएगा बैंक Nifty पर, बैंक Nifty पर ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो सोलह हज़ार तीन सौ पचहत्तर और चार सौ पचहत्तर दो छोटे लेवल हैं, छः सौ पच्चीस सात सौ पचास मीडियम लेवल है और पैंतीस हज़ार आठ सौ पच्चीस, पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास आपके लिए फाइनल टारगेट निकल कर आते हैं बैंक Nifty पर ऊपर की तरफ। ये आपको ध्यान में रखने। जी दीप,
तो ये आपके लिए सारे बड़े लेवल्स और आज के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंसेस। अच्छा बताएं सर, फ्राइडे के एक्शन में एफआईएस की पोजीशन अब कैसी है, पीसीआर क्या संकेत दे रहा है?
एफ की पोजीशन के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो इंडेक्स में इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन एफ की तरफ से जो भी है वो अनचेंज है, इसमें किसी तरह का कोई बदलाव नहीं, चालीस परसेंट का चालीस परसेंट है। पुट कॉल रेशियो लेकिन दीप बीस बेसिस पॉइंट घटकर आया तो बाजार थोड़े हल्के हो गए, ये एक अच्छी संकेत है। देखिए एक दिन में ना पुट कॉल रेशियो घट रहा है, एक दिन में बढ़ रहा है, तो बेसिकली मूड माहौल है ना बहुत ज़्यादा ओवरनाइट पोजीशन बाजार जिस तरह से बंद हो रहा है उसके विपरीत रखने का ट्रेडर्स का व्यू कम है। इंट्राडे ट्रेड्स आपको ज़्यादा मिल रहे हैं, ये पुट कॉल रेशियो आपको बता रहा है वन पॉइंट वन एट से पॉइंट नाइन सेवन हल्के हैं, बढ़िया बात है। और बैंक Nifty में तो और भी बढ़िया दीप, पॉइंट एट सिक्स से पॉइंट सिक्स थ्री का, तो बैंक Nifty का पुट कॉल रेशियो तो ओवरसोल्ड होने की तैयारी कर रहा है, ये एक अच्छा संकेत है। उससे बढ़िया ये होगी कि दो दिनों से जो बैंक Nifty के अंडर परफॉर्मेंस है, जो कमजोरी ज़्यादा दिखाना और बढ़ना कम, वो चीज़ फिर हो सकता है आज खत्म होती हुई नजर आए, क्योंकि बैंक Nifty और ज़्यादा हल्का हो चुका है Nifty के मुकाबले में। आ, विक्स दो परसेंट घट कर आया, ठीक है, इसमें कोई खास दिक्कत वाली बात नहीं। जी दीप।
बिल्कुल, तो पीसीआर एक के नीचे है, यहाँ पर रखिए नजर। एफआईएस की पोजीशन उतनी खराब नहीं है, निचले स्तर पर बाजार क्या करते हैं ये इंपॉर्टेंट रहेगा। आ, क्या राय है सर फिर जिनकी मौजूदा पोजीशंस है?
स्टॉप लॉस दीप जो शुक्रवार का था वही रखेंगे, इंट्राडे में सोलह चार सौ पच्चीस और क्लोजिंग में सोलह पाँच सौ। अब जिसको छोटा रखना है वो इंट्राडे और क्लोजिंग दोनों सोलह पाँच सौ रख सकता है, जिसको लंबा रखना है वो सोलह चार सौ पच्चीस का इंट्राडे और क्लोजिंग दोनों रखे। अपने अपने रिस्क लेने की ताकत के हिसाब से यहाँ पे आप स्टॉप लॉस में बदलाव कर सकते हैं। शुक्रवार को मैंने साफ कहा था कि स्टॉप लॉस में बदलाव मत कीजिए, जो ले रहा हूँ वही रखिए। सोलह चार सौ पच्चीस बहुत दूर था, आपका इंट्राडे स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ। सोलह पाँच सौ वहाँ पर भी आपका क्लोजिंग पर स्टॉप लॉस नहीं हुआ। बैंक Nifty में जरूर इंट्राडे और क्लोजिंग स्टॉप लॉस, इंट्राडे तो ट्रिगर नहीं हुआ, क्लोजिंग वाला जरूर आपका शुक्रवार को ट्रिगर हुआ हुआ होगा, क्योंकि हमने पैंतीस चार सौ के नीचे आपको स्टॉप लॉस दिया था। तो आज बैंक Nifty में इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पे पैंतीस हज़ार का स्टॉप लॉस अब आपको रखना है। गैप से खुलने के बाद मैं थोड़ा नीचे का स्टॉप लॉस दे रहा हूँ पैंतीस हज़ार का, जो कि लगभग पौने तीन सौ पॉइंट नीचे है बैंक Nifty पर। अब आइए शॉर्ट साइड पर, एक ही स्टॉप लॉस रखिए सोलह हज़ार सात सौ का। अगर आपको डीप रखना है तो इंट्राडे सोलह आठ सौ रख सकते हैं, लेकिन क्लोजिंग बेसिस पे तो सोलह सात सौ का ही स्टॉप लॉस होगा। सोलह सात सौ का स्टॉप लॉस होगा तो आपको पता ही है, जो पिछले हफ्ते मैंने आपको रटाने की कोशिश की है, डबल लॉन्ग, शॉर्ट काट के लॉन्ग करना है। अगर आप सोलह सात सौ को पार करके टिक जाते हैं, बंद होते हैं तो इंट्राडे के लिए आप चाहें तो सोलह आठ सौ कर लीजिए, लेकिन क्लोजिंग बेसिस पे हंड्रेड परसेंट सोलह सात सौ के ऊपर का स्टॉप लॉस है। और दीप इस बार मैं पक्के बोल रहा हूँ कि अगर सोलह सात सौ के ऊपर बंद हो गया तो अब शॉर्ट नहीं रहना, ये ध्यान रखें, क्योंकि पिछले हफ्ते पूरे दिन, पूरे हफ्ते बहुत पकाया है Nifty ने। बार बार ऐसा हर रोज कहता था कि मैं सोलह सात सौ के ऊपर बंद होने को तैयार हूँ और वापस नीचे आ जाते थे। तो इस बार अगर पूरे कंसोलिडेशन के बाद सोलह सात सौ के ऊपर की क्लोजिंग आज या इस हफ्ते में कभी भी मिल जाती है तो फिर वो आप सत्रह हज़ार की तरफ आराम से बढ़ेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तब आपको शॉर्ट नहीं रहना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये होगी आपके लिए शॉर्ट पोजीशन। अब आइए बैंक Nifty इंट्राडे का स्टॉप लॉस, अगर आप शॉर्ट है तो पैंतीस छः सौ पचास रखें, क्लोजिंग पैंतीस आठ सौ पच्चीस पे रखें। जिनको डीप सेफ स्टॉप लॉस रखना है उनका छत्तीस हज़ार आता है, क्योंकि आप देखिए शुक्रवार का हाई भी आपका बैंक Nifty पर पैंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठावन का है। लेकिन मैं इतना दूर का स्टॉप लॉस देना नहीं चाहता, स्पेशली जब आप थोड़ा नीचे खुल रहे हैं, नीचे खुलने के बाद स्टॉप लॉस दूर का रखेंगे तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल नहीं होगा, इसलिए प्लीज़ यही वाले रखिए, पैंतीस छः सौ पचास इंटरडे, पैंतीस आठ सौ पच्चीस क्लोजिंग। और पैंतीस आठ सौ पच्चीस इसलिए कि तीस मई को इस रनअप की हाईएस्ट क्लोजिंग मिली है दीप पैंतीस हज़ार आठ सौ छब्बीस की, उसके ऊपर अगर आज बंद होते हैं तो बैंक Nifty में से आपको अपनी शॉर्ट पोजीशन से निकल जाना है। जी
समझ गए सर, तो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, क्लोजिंग बेसिस पर इन स्टॉप लॉसेस को जरूर फॉलो करना है आपको। आ, नई पोजीशंस कैसे बनानी है आज सर?
नई पोजीशन कैसे बनानी है? दो तरीके से। अगर आप बेचना चाहते हैं तो बेचिए, सोलह हज़ार सात सौ का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, सोलह पाँच सौ पच्चीस, सोलह चार सौ पचास दो लेवल इमीडिएटली है। उसके बाद सोलह चार सौ तीन सौ पचास मीडियम लेवल, सोलह दो सौ पचहत्तर, सोलह दो सौ पच्चीस ये फाइनल लेवल है। और ये तभी बेचना जब आपको बड़ा गैप ना मिले तो, अदरवाइज गैप मिले तो बेचना नहीं है, क्लियर कट है। तब गैप मिले तो आपको खरीदना है, और खरीदने के लिए परफेक्ट रेंज जो है वो है सोलह तीन सौ पचास से सोलह चार सौ पचास की है दीप, और यहाँ पर सोलह हज़ार दो सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस लगाएंगे। टारगेट जो बनेगा सोलह हज़ार पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पचहत्तर दो छोटे टारगेट, छः सौ पच्चीस, छः सौ पचास मीडियम टारगेट और छः सौ नब्बे का फाइनल टारगेट। ये आपके लिए स्टॉप लॉस और रेंज थोड़ी सी बड़ी भी है, दूर का भी है, लेकिन यही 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 फॉलो करना है। ओके, क्लियर है। अब आइए बैंक Nifty बेचना है, स्टॉप लॉस होगा आपका पैंतीस हज़ार छः सौ पचास का, पहला टारगेट होगा पैंतीस एक सौ का, फिर उसके बाद चौंतीस नौ सौ पचास, चौंतीस आठ सौ, चौंतीस छः सौ, ये विजिबल टारगेट्स हैं, चौंतीस पाँच सौ पच्चीस, चौंतीस चार सौ पच्चीस ये फाइनल टारगेट बनेंगे। आ, खरीदना जो चाहते हैं बैंक Nifty चौंतीस छः सौ से चौंतीस आठ सौ की रेंज में खरीदें, अगर आता है तो चौंतीस हज़ार चार सौ का थोड़ा दूर का स्टॉप लॉस होगा, चौंतीस नौ सौ पचास, पैंतीस हज़ार पचहत्तर दो छोटे टारगेट, पैंतीस दो सौ पचास, पैंतीस तीन सौ पचहत्तर मीडियम टारगेट, पैंतीस चार सौ पचहत्तर, पैंतीस छः सौ पच्चीस और पैंतीस सात सौ पचास बड़े टारगेट। दीप जो इंडेक्स में दिख रहा है, हो सकता है इंडेक्स में आपको बड़ा मुंह ना दिखे तेजी या मंदी की तरफ, लेकिन स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए। करेक्शन अगर आएगा तो स्टॉक्स में आने की संभावना ज़्यादा है बजाय इंडेक्स के, ये ध्यान में रखने वाली बात है। जी
बिल्कुल, तो एक बार फिर से स्टॉक्स पर ज्यादा आपको एक्शन बनते हुए दिख सकता है। ऑफकोर्स इंडेक्स लेवल्स पर भी हमारी नजर है। लेवल्स के लिहाज से सर वायदा कारोबार का डेटा क्या संकेत दे रहा है? एंड ऑफकोर्स एफ आई हालांकि कैश में बिकवाली है, but futures specially stock futures में अच्छी खरीदारी दिखी सर।
नंबर तो अच्छे हैं दीप, इसमें कोई डाउट नहीं। तीन हज़ार सात सौ इकहत्तर करोड़ की बिकवाली उन्होंने कैश मार्केट में की है, लेकिन उसके सामने इतनी की इतनी तो नहीं कहूँगा, थोड़ी कम, लेकिन तीन हज़ार सतासी करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे। और दीप स्टॉक फ्यूचर्स में ओपन इंटरेस्ट घट कर आया, यानी कि शॉर्ट कवरिंग हुई है, यानी नेट नेट करीबन सात सौ करोड़ का बेचा है, वो ठीक है, उतना चलता है।
सामने एक सौ सतासी करोड़ के इंडेक्स खरीदे, वहाँ भी थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग हुई, कोई बड़ा आंकड़ा नहीं है। लोकल फंड्स ने अच्छी खरीदारी की तेईस सौ इकसठ करोड़ की। तो नेट नेट अगर आप देखेंगे तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर चाहे वो लोकल हो चाहे फॉरेनर्स हो, दोनों ने मिलाकर कोई खास बेचा नहीं, इनफैक्ट खरीदा ही है। जो कुछ पोजीशन कम हुई है वो ट्रेडर्स की तरफ से होती हुई दिखी है। ये आपके लिए डेटा है और डेटा बहुत ख़राब नहीं है एफ की खरीदारी बिकवाली के। हाँ, आप ये जरूर कह सकते हैं पिछले दो तीन दिनों से थोड़ा कम बेच रहे थे कैश में, अचानक फिर से थोड़ा सा एक्सीलेटर दबाया है, रेस बढ़ाई है, लेकिन ठीक है, सामने स्टॉक फ्यूचर खरीदे भी तो है ना, दोनों को साथ में मिला के देखना पड़ेगा। ये तो हो गए एफ के डेटा। अब आइए F N O data. F N O data में दीप सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो आपके लिए है वो है सोलह हज़ार छह सौ। सोलह हज़ार छह सौ के ऊपर आप ट्रेड करना शुरू करें, वहां से आप तेजी गिनिए, ठीक है। इक्कीस लाख शेयर पुट में है, पच्चीस लाख शेयर कॉल्स में है, बराबर का ओपन इंटरेस्ट है, वहां से आपको तेजी गिननी है। क्लियर है? मंदी कहां से गिननी है? अब बहुत इंटरेस्टिंग चीज बता रहा हूं आपको। आप बंद हुए हैं सोलह हज़ार पाँच सौ चौरासी पे, सोलह हज़ार पाँच सौ के नीचे से ही गिननी है। तो सोलह पाँच सौ से सोलह छह सौ आपका मिडफील्ड है, इसमें गोल नहीं होने वाला है। सोलह पाँच सौ के नीचे ट्रेड करना शुरू करेंगे, थोड़ी कमजोरी फील करिए। सोलह छह सौ के ऊपर ट्रेड करना शुरू करें, थोड़ा मजबूती फील कीजिए। और स्पेसिफिक आपको बता दूं तो सोलह पाँच सौ पच्चीस, सोलह छह सौ पच्चीस शुरुआती ट्रेडिंग रेंज रहेगी आपकी। न सोलह पच्चीस के नीचे आप जल्दबाजी में जाएंगे, न सोलह सोलह पाँच सौ पच्चीस के नीचे जल्दी में जाएंगे, न सोलह छः सौ पच्चीस के ऊपर जल्दी से निकलेंगे। इस सौ पॉइंट में टाइम पास करेंगे, ताकत आजमाइश करेंगे कौन कितना मजबूत है। सोलह पाँच सौ पच्चीस के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू करते हैं तो सोलह चार सौ पच्चीस तक की जगह खुलती है, पचहत्तर पॉइंट। सोलह छः सौ पच्चीस के ऊपर ट्रेड करना शुरू करते हैं तो सोलह सात सौ तक की जगह खुलती है ऊपर पचहत्तर पॉइंट। ये बहुत क्रिस्टल क्लियर डेटा है, बहुत कम ऐसे बढ़िया डेटा नजर आते हैं यहाँ है ना, एनालिसिस करने में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता, मेहनत नहीं करनी पड़ती, आराम से हो जाता है। स्पेशली जब है ना आप फुल टाइम फोकस भी नहीं कर रहे, तो ये मत समझना कि मतलब आ, मैं बाहर हूँ तो डेटा वेटा बराबर पढ़े नहीं होंगे, कम काम किया होगा। डेटा ही ऐसे एकदम परफेक्ट निकल कर आ रहे हैं, इसलिए आसानी से बता पा रहा हूँ। ऊपर की तरफ ये आपके सोलह पाँच सौ, सोलह छः सौ, ये दो बड़े डेटा एफ एन ओ के। अब आइए बैंक निफ्टी पैंतीस हज़ार पाँच सौ, ये सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है जिससे थोड़ा नीचे बंद हुए हैं। अब आपको तेजी बैंक निफ्टी में पैंतीस पाँच सौ के ऊपर से गिननी है। आप बंद हुए पैंतीस दो सौ पचहत्तर, ठीक है। तो अगर सवा दो सौ पॉइंट आप बढ़ते भी हैं, सुनिएगा ध्यान से, सवा दो सौ पॉइंट बढ़ते भी तो भी आपको तेजी फील नहीं करनी। पैंतीस पाँच सौ के ऊपर ही तेजी गिननी है और पैंतीस एक सौ के नीचे से ही मंदी गिननी है। तो जब तक आप पैंतीस एक सौ से पैंतीस पाँच सौ की रेंज में है तब तक आप वो मिडफील्ड में जहाँ गोल नहीं होता, दोनों टीमें बराबरी की होती है, यानी तेजी और मंदी करने वाले दोनों प्लेयर्स, दोनों खिलाड़ी बराबर हैं। पैंतीस एक सौ के नीचे से मंदी करने वाले थोड़े हावी होंगे, पैंतीस पाँच सौ के ऊपर से तेजी करने वाले थोड़े हावी होंगे। ये चार सौ पॉइंट की रेंज को आपको ट्रेड करना है। फर्स्ट क्लास, मस्त, बहुत बढ़िया डेटा है जी।
चलिए, तो बढ़िया डेटा है, इंपॉर्टेंट लेवल्स आपके सामने है, इंपॉर्टेंट हफ्ता है और एक्शन पूरा बरकरार रहेगा। थोड़ी देर में हमारे गेस्ट भी जुड़ेंगे, जानेंगे उनसे भी उनकी पिक ऑफ द वीक. आइए उससे पहले आपको बता दें इस हफ़्ते आज के लिए इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स, सारी खबरें और ब्रोकरेजेस भी। वरुण, अरमान और आशीष है मेरे साथ तैयार। वरुण मॉर्निंग, करते हैं आपसे शुरुआत, बताएँ ट्रिगर्स और खबरें।
गुड मॉर्निंग दीप। तो ट्रिगर्स तो सबसे बड़ा आरबीआई की पॉलिसी है, तो एमपीसी की बैठक जो है आज से शुरू हो जाएगी, तीन दिन की जो है, और आठ तारीख को इसका फैसला निकल के आएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यही ट्रिगर है, पूरे हफ्ते इसी पे आपकी नजर होनी चाहिए। इसके अलावा आइकॉनिक वीक ऑफ फाइनेंस जो है उसको विज्ञान भवन में प्रधानमंत्री मोदी जो है इनॉग्रेट करने वाले हैं। हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री जो मिनिस्टर जो है वो भी गेस्ट ऑफ ऑनर रहने वाली है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको नजर रहनी है, एक इंपॉर्टेंट इवेंट है। एक्स डेट है औरबिंदो फार्मा इंटरिम डिविडेंड साढ़े चार रुपये और आइनो स्टेरोलेशन आपको याद होगा एक सौ पाँच रुपये का इंटरिम डिविडेंड इन्होंने दिया था, उसकी आज एक्स डेट है। Varun beverages one is to two के जो बोनस शेयर दिया था उसकी भी आज एक्स डेट है। और गैलेंट इस्पात जो अमेलगमेशन हुआ था गैलेंट मेटल के साथ उसकी भी आज एक्स डेट है। गैलेंट इस्पात के शेयर होल्डर्स को गैलेंट मेटल के शेयर्स मिलेंगे, तो यहाँ पे नजर रखेगा। अब शुगर स्टॉक्स, राज इंडस्ट्रीज और ऑयल मार्केटिंग कंपनीज पे ध्यान रखेगा, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से बयान आया है कि भारत ने पेट्रोल में 10 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग का जो लक्ष्य है उसको प्राप्त कर लिया है और तय समय से पाँच महीने पहले जो है इसको प्राप्त किया गया। तो इसका इम्पैक्ट आपको ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और खासकर शुगर कंपनीज पे आज देखने मिलेगा। कोयला मंत्रालय की तरफ से बयान आया है कि एफ आई ट्वेंटी थ्री में अट्ठावन कोल ब्लॉक जो है उनको शुरू करने की उम्मीद है। अट्ठावन कोल ब्लॉक से करीब तेरह दशमलव तिरासी करोड़ टन जो है उसका कोयले का उत्पादन का लक्ष्य है। साथ ही साथ सोलह कंपनियों को शो कॉज नोटिस भेजा गया है। कोल माइनिंग में देरी के लिए जो शो कॉज नोटिस है वो भेजा गया है और कंपनियों में Hindalco, NTPC, Vedanta, JSW steel, Birla Corp, NALCO जैसी कंपनियां शामिल है। तो इन पूरे पैक पे आज नजर रखेगा। पूनावाला फिनकॉर्प, सेबी ने एमडी अभय भुताड़ा पर जो लगाए गए प्रतिबंध थे उनको वापस लिया है। मैग्मा फिनकॉर्प के शेयर में इनसाइडर ट्रेडिंग के आरोप लगाए गए थे, उसके चलते प्रतिबंध लगाया गया था, उसको अब वापस लिया, तो इसका इंपैक्ट स्टॉक पे देखने मिलेगा। और आखिरी में हिंडाल्को नाल्को पे नजर रखेगा, क्योंकि इन कंपनियों ने डीजीटीआर से सिफारिश की थी कि कहीं ना कहीं मलेशिया से इंपोर्ट जो हो रहा है you know aluminium, उस पर काउंटरवेलिंग ड्यूटी लगाई जाए, लेकिन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने डीजीटीआर की जो सिफारिश है उसको खारिज कर दिया, तो कोई इंपोर्ट ड्यूटी या फिर कोई जो काउंटरवेलिंग ड्यूटी है अब वो नहीं लगेगी, तो एक सेंटिमेंटल नेगेटिव जो है इन कंपनीज के लिए भी है।
हम्म तो ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें। मेटल स्टॉक्स एक बार फिर से आज पूरी तरह से फोकस में रहेंगे। अरमान मॉर्निंग, बताएँ कौन सी खबरें आपके पास?
सबसे पहले एनएमडीसी पे कि जो खबरें हैं कि जो आयरन ओर की कीमतें हैं लगभग वहां पे 20 से 25 परसेंट की कटौती की गई है, जिसमें लंप और की कीमतें अगर देखेंगे तो 1320 और अगर फाइंस की कीमतें देखेंगे तो वो लगभग 1100 प्रति टन की घटाई गई हैं। मैक्स वेंचर्स जिसमें एकॉर्ड होटल्स का इन्होंने लगभग 290 करोड़ में अधिग्रहण कर लिया है। और इसी के साथ मैं बता दूं कि एकॉर्ड होटल्स जो है उनके पास नोएडा में लगभग 10 एकड़ की जमीन है। आईएफएल वेल्थ मैनेजमेंट और एंजल वन पर ध्यान रखिएगा, जो 2021 का एक फ्रंट रनिंग का मामला है उसमें संतो इसमें सेबी ने संतोष सिंह और आदिल सुधार इनको पांच साल के लिए मार्केट बैन लगाया है। इसी के साथ साथ आईएफएल वेल्थ ने क्लैरिफाई भी किया है कि ये जो मामला है ये 2021 का मामला है।
प्रूडेंट कॉर्पोरेट एडवाइजर्स पर ध्यान रखिएगा, जिसमें हाल ही, जिसका हाल ही में आईपीओ आया था। प्रमोटर्स ग्रुप ने लगभग 0.63 परसेंट हिस्सेदारी खरीदी है और ये इनकी अब कुल हिस्सेदारी लगभग बढ़कर 58.44 परसेंट हो गई है। और अंत में यूफिक बायोसाइंस पर ध्यान रखिएगा, जिसमें प्रमोटर ने 0.48 परसेंट हिस्सेदारी खरीद ली है और ये एक जून को ओपन मार्केट के जरिए खरीदी गई थी।
हम्म, तो ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें आज की जहां पर रखनी है नजर। आइए, ढेरों रिपोर्ट्स भी आई हैं ओवर द वीकेंड, इनके बारे में जानते हैं एफआईआर में। मॉर्निंग आशीष, बताएं सबसे पहले तो बड़ी कंपनीज पर रिपोर्ट्स हैं वो कौन सी हैं?
गुड मॉर्निंग दीपांशु, ढेर सारी रिपोर्ट्स आई हैं। सबसे पहले देखिए दिग्गज हिंदुस्तान यूनिलीवर, यहाँ पर सीएलएसए की तरफ से नोट आया है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। दो हज़ार दो सौ बानवे की जो है शुक्रवार की क्लोजिंग है, दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो क्रेडिट स्विस ने भी आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है दो हज़ार पाँच सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए। और नोमुरा भी खरीदारी की राय को बरकरार रखे हैं दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, यानी लगभग देखें तो सभी brokerage house current market price से ऊंचा लक्ष्य दे रहे हैं। एक और दिग्गज है रिलायंस इंडस्ट्रीज, यहाँ पर भी रिपोर्ट्स आई हैं। मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, तीन हज़ार दो सौ तिरपन का लक्ष्य दिया है। नोमुरा न्यूट्रल की राय दे रहे हैं अट्ठाईस सौ पचास के लक्ष्य लिए। सिर्फ क्रेडिट स्विस ऐसे जो न्यूट्रल की राय दे रहे हैं, कमेंट करंट मार्केट प्राइस से नीचे का लक्ष्य दिया है दो हज़ार पाँच सौ दस रुपये का। सिप्ला यहाँ पर सिटी की तरफ से एक डिटेल्ड नोट आया है जहाँ पर खरीदारी किराए को बरकरार रखा है, नौ सौ इकसठ की क्लोजिंग है, एक ग्यारह सौ सत्तर रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और मान रहे कि यूएस में जो है इन्होंने दो पेप्टाइड ड्रग्स के लिए आवेदन दिया, अप्रूवल मिल सकता है, तो इसके चलते मान रहे हैं कि ईपीएस में करीब तीन से पाँच परसेंट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। नोमुरा खरीदारी किराए को बरकरार रखे हुए ग्यारह सौ पचानवे का लक्ष्य दिए और क्रेडिट स्विस ने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है ग्यारह सौ रुपये के लक्ष्य के लिए। इसके अलावा जेफरीज, यहाँ पर जेफरीज की रिपोर्ट आई है इन्फोसिस पर खरीदारी किराए को बरकरार रखा है, जो लक्ष्य है वो काटा है, दो हज़ार पचास से घटाकर अठारह सौ तीस रुपये कर दिया है। वहीं जेपी मॉर्गन ने ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है अठारह सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए। महिंद्रा एंड महिंद्रा यहाँ पर क्रेडिट स्विस की तरफ से रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, एक हज़ार पचास रुपये का लक्ष्य दिया है। और नोमुरा ने भी देखे तो खरीदारी किराए को बरकरार रखा है तेरह सौ आठ के लक्ष्य के लिए। और जेएसडब्ल्यू स्टील यहाँ पर भी नजर रखिए क्योंकि नोमुरा ने रिड्यूस की रेटिंग दी है पाँच सौ का लक्ष्य दिया, क्रेडिट स्विस ने अंडर परफॉर्म की रेटिंग दी है चार सौ पच्चीस के लक्ष्य के लिए।
ओके, तो कई सारी रिपोर्ट्स आशीष।
जिन पर रहेगा पूरा एक्शन। एक्शन को बढ़ाते हैं आगे, एक्सपर्ट्स का दमदार पैनल हमारे साथ है तैयार। सोमवार की सुबह मिलेगा आपको इस हफ्ते के लिए उनका पसंदीदा share pick of the week. सभी सज्जनों को सुप्रभात। बंसल जी, शुरुआत करेंगे आप?
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी बिल्कुल मैं शुरुआत करूंगा, बट कुणाल जी का मेरे को मैसेज आया है कि वो भी जुड़ गए हैं और वो शुरुआत करना चाहते हैं और कोई जटिल प्रश्न अनिल जी आपसे पूछना चाहते हैं ऑन द ओपनिंग, बिना पिक ऑफ द वीक से पहले।
तो मतलब आप ये चाहते हैं मैं पहला सवाल कुणाल जी से लूं, ऐसा?
अब अनिल जी, कुणाल जी का रिक्वेस्ट है अनिल जी मेरे को, अब राकेश कुणाल चार्ट कॉर्नर भी है तो उनकी रिक्वेस्ट को मैं तो नजरअंदाज नहीं कर सकता। अनिल जी आप तो बॉस हैं, आप कर सकते हैं अनिल जी।
दीप जरा देखिए, खतरे बढ़ रहे हैं। पहले अब तक सारे लोग एंकर बनने के मूड में ज़्यादा थे, अब कुछ कुछ लोग एडिटर बनने की कोशिश भी कर रहे हैं।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
तो इस बार खतरा मुझे पर्सनली थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन ठीक है, मैं मुंबई आने के बाद देखता हूँ। फिलहाल तब तक कुणाल जी को सुप्रभात। कुणाल जी बताएं सर।
अनिल जी आपको सुप्रभात, दीपांशु को सुप्रभात अनिल जी, और हमारे नए एडिटर साहब को भी। अनिल जी देखिए, जो आपको कहना था वो ये है कि अनिल जी हमारी कल वार्ता हुई और उसके तस्वीरें भी जारी हो गई। अनिल जी हमारी जो शिखर सम्मेलन हुआ था, तो अनिल जी बहुत अच्छा शिखर सम्मेलन हुआ, द्विपक्षीय मुद्दों पर बातचीत हुई। पहले आधे शिखर सम्मेलन में चर्चा इस पर हुई कि खाने में क्या मंगाया जाए, और बाकी बचे हुए सम्मेलन में इस बारे में बात हुई कि अगला सम्मेलन कब होगा अनिल जी। तो बहुत सुखद अनिल जी सम्मेलन रहा, लेकिन आपकी कमी खल रही थी अनिल जी सबको।
अरे वाह, थैंक यू सो मच. और उम्मीद करें कि आपके और कुणाल बंसल जी के साथ रहने के बाद आशु जी पूरी तरह से तेजी के मूड में आते हुए दिखेंगे। बताएं सर, अब आज हफ्ते की शुरुआत कैसे करने वाले हैं आप?
अनिल जी खरीदारी करके करेंगे और खरीदना है रिलायंस। रिलायंस का चार्ट अनिल जी मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा आउट परफॉर्मेंस दिग्गज शेयर्स में रिलायंस में देखने को मिल रही है, तो रिलायंस को बाय करें। बाजार का जिस तरह मूड माहौल है, हो सकता है थोड़ा नीचे मिल जाए तो वहां पर बाय करें। स्टॉप लॉस रखना है 2740 पर 2740 के स्टॉप लॉस से बाय करें। पहला टारगेट होगा 2825 रुपए का, और इवेंचुअली मुझे लगता है कि रिलायंस आपको 2875, 2900 के लेवल्स भी दिखाएगा, लेकिन 2825 के पहले टारगेट के लिए रिलायंस में खरीदारी कराएं।
परफेक्ट, तो रिलायंस है वो स्टॉक जहां पर खरीदारी करने की राय और Nifty को सपोर्ट देने के लिए कुणाल जी हो चुके हैं तैयार। तो रिलायंस में खरीदारी के साथ यहां पर तेजी करने का पूरा इरादा रखते हैं। आइए बढ़ते आगे। बंसल जी बताएं सर, अब तो बता दो आपकी पिक ऑफ द वीक.
जी अनिल जी, मेरा Anil ji pick of the week है एल एन टी। एल एन टी पे खरीदारी की राय है 1625, 1625 का स्टॉप लॉस है, 1716, 1716 का टारगेट है। और अनिल जी कुणाल जी ने बिल्कुल चीटिंग करी। अनिल जी मुझे सुबह से मैसेज कर रहे हैं कि अनिल जी कहां पर हैं, तो मैंने उनको चांस दिया कि खुद ही पूछ ले अनिल जी, वो तो पूछा नहीं। मतलब कि आप एक बार अनिल जी पब्लिकली डिक्लेयर करें, जितने भी लोग हैं अनिल जी वो सोचते हैं कि I am officer on special duty for you, मतलब कि आपके बारे में मुझसे पूछते हैं, आप कुणाल जी मुझसे पूछ रहे हैं कहां पर है अनिल जी, आपसे नहीं पूछा। तो अनिल जी कुणाल जी जैसे और भी लोग हैं, मैं भी हूं, जानना चाहते हैं कहां पर हैं आप, तो प्लीज उस पर भी रोशनी डालें।
<laughs> आगे से सर मैं आपको बता के भी जाऊंगा और आपसे परमिशन लेके भी जाऊंगा। फिलहाल आज के लिए माफ़ी चाहता हूँ, पहले से इन्फॉर्म नहीं कर पाया। मैं शो आज कोची से कर रहा हूँ, ग्रैंड हयात यहाँ पर मैं एक शादी के फंक्शन में आया हूँ, तो यहाँ से मैं शो कर रहा हूँ। अब आप सबको आगे से सार्वजनिक तरीके से बता सकते हैं। आइए, तैयार है हिमांशु जी भी, उनसे ले लेते हैं उनकी पसंद का share. Himanshu ji good morning, बताएं sir pick of the week.
Good morning to you Anil ji, good morning everyone. Anil ji, pick of the week के लिए जो शेयर मुझे पसंद है वो है सेंचुरी टेक्सटाइल्स का, एक डाइवर्सिफाइड प्ले टेक्सटाइल से लेकर रियल एस्टेट तक का। अब मुझे लगता है अनिल जी कहीं ना कहीं सात आठ महीने की एक बड़ी कंसोलिडेशन के बाद अब ये स्टॉक एक ब्रेकआउट के लिए तैयार है और इस हफ्ते मेरा ऐसा मानना है कि इस स्टॉक में एक ब्रेकआउट आता हुआ नजर आ सकता है। आठ सौ नवासी रुपए के आसपास का क्लोज देखने को मिला था अनिल जी लास्ट वीक, यहाँ पर खरीदारी करके चलने की सलाह रहेगी। 950, 960 का पहला टारगेट और उसके ऊपर 1020 तक का दूसरा लक्ष्य यहाँ पर आता हुआ नजर आ सकता है। 850 रुपए के स्टॉप लॉस के साथ सेंचुरी टेक्सटाइल्स मेरी तरफ से पिक ऑफ द वीक के लिए रिकमेंडेशन रहेगा।
ओके, सेंचुरी टेक्सटाइल है वो शेयर जहां पर आपको करनी है खरीदारी। आइए बढ़ते आगे और विश्वेश जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गुड मॉर्निंग विश्वेश जी, सोमवार की सुबह सुबह एकदम चुस्त दुरुस्त एकदम मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आप जुड़ चुके हैं। बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu, good morning everyone. मेरी ओर से जो पिक ऑफ द वीक है वो है कीरी इंडस्ट्रीज 484 के आसपास का क्लोज है। इनफैक्ट लास्ट वीक के फ्राइडे के सेशन में ऑलमोस्ट 520 गया था। अनिल जी इसकी खास बात यह है कि ऑलमोस्ट ये you know डेढ़ दो साल से एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। Lower end of the range 420 430 के आसपास है। और मैं बस थोड़े से नंबर्स चेक कर रहा था। अनिल जी साढ़े छः के पी पे मिल रहा है, बुक वैल्यू 496 का है, ओवरऑल सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो 56% का है, तो डिसेंट फंडामेंटल है। At the same time sir debt free company है। uh, मुझे ऐसा लगता है कि there is some trigger on the stock जो शायद अनफोल्ड हो सकता है आने वाले वीक में, और जिस हिसाब से वॉल्यूम से इस पर स्पॉट आया है मुझे लगता है ये वीक में ट्रैक पर रखना चाहिए। थोड़ा सा नेगेटिव ये है कि इसका क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे तो डेफिनेटली घटा है, तो मुझे लगता है कि एक नेगेटिव है बट उसके सामने price is indicating up move. तो यहाँ पे अनिल जी थोड़ा सा अगर डिक्लाइन मिलता है 460 के आसपास, 470 के आसपास तो खरीदना है। 440 का स्टॉप लॉस रखेंगे। ये वीक में 520, 570 ये टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कीरी इंडस्ट्रीज में।
ओके, तो ये है आपके लिए राय विश्वेश जी की तरफ से। आइए सुमित जी भी तैयार है। सुमित जी गुड मॉर्निंग, बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. Pick of the week के तौर पे जिस स्टॉक पे नजर रखना है वो है सन फार्मा। सन फार्मा में एग्जिस्टिंग पोजीशंस तो होल्ड रख के चलना है। कोई भी डिप और गिरावट अगर आती है सन फार्मा में आठ सौ पचपन रुपए तक तो लोअर लेवल्स पे खरीदारी करनी है। सन फार्मा ने लास्ट दो दिनों से लोअर लेवल पे टू हंड्रेड डीएमए का सपोर्ट लिया है और वहां से बाउंस बैक देने का शुरुआत किया है। तो मेरे को लग रहा है कि यहाँ से सन फार्मा एक अच्छा बाउंस ऊपर की तरफ इस हफ्ते में दिखा सकता है। स्टॉक का जो नीचे के अंदर सपोर्ट बनेगा आ, वो करीब करीब बनेगा आठ सौ चालीस रुपए के आसपास का, तो 840 का इसके अंदर स्टॉप लॉस बनेगा और ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं आठ सौ नब्बे रुपए से लेके नौ सौ रुपए तक के टारगेट इस हफ्ते में सन फार्मा में देखने को मिल सकते हैं। तो खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा सन फार्मा में।
सन फार्मा में करनी खरीदारी, ये राय सुमित जी की और तैयार है हमारे साथ जैन साहब भी। जैन साहब सुप्रभात, बताएं सर आपकी पसंद का शेयर इस हफ्ते के लिए।
Yes, very good morning Anil ji. First of all मैं लास्ट वीक जो uh, बाजार अगले हफ्ते में जो वीकेंड शो उसमें जो स्टॉक्स दिए थे उनको एक बार रिपीट करूंगा। मैंने जो कि मार्केट सभी कंफ्यूजन में है, ऊपर भी रेजिस्टेंस मिल रहा है और नीचे भी ज्यादा जा नहीं रहा है। और जैसा कि आपने भी आज बहुत अच्छी बात बोली सुबह की पॉजिटिव न्यूज की कमी है और नेगेटिव न्यूज बहुत सारी है, बट फिर भी मार्केट्स कहीं ना कहीं सब चीजों को डिस्काउंट किया, तो ऐसा कि बाइंग तो करेंगे ही, बट एक मैंने सेल कॉल दिया था and that was Havells India. मैं बोला इंट्राडे एफएनओ पिक के तौर पे हैवेल्स अच्छा खासा 200 डेमा के नीचे उसको सेल करें। दूसरा हमने पोजिशनल पिक के तौर पे खरीदने की राय दी है टेगा इंडस्ट्रीज, और लॉन्ग टर्म पिक थी मेरी बालाजी अमाइंस। और अब मैं अगर इस वीक की बात करूं तो इस वीक मेरे लार्ज कैप्स में आईटीसी, एचयूएल, रिलायंस, इनके ऊपर जबरदस्त मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है और इसलिए लगता है कि मार्केट्स को ये लोग हैवी वेट से तो ऊपर भी रखने में कामयाब रहेंगे। और Bayer crop science, Siyaram silk mills और मोंटे कार्लो, ये क्योंकि टेक्सटाइल स्टॉक्स लास्ट वीक भी अच्छे चल रहे थे और आगे भी मुझे लगता है कि चलेंगे। And the top pick of the week last but not the least is Vinyl Chemicals, जो कि मैंने दो तीन बार जैन साहब के जेम्स में भी दिया हुआ, और विनाइल केमिकल्स मुझे फंडामेंटली अभी भी बहुत बढ़िया लगता है और बिल्कुल इस स्टॉक को लेना चाहिए।
यही सेम ना विनाइल इंडस्ट्री और विनाइल केमिकल, विनाइल केमिकल जो सेम है वही जैन साहब?
यस यस बिल्कुल, विनाइल इंडस्ट्रीज या विनाइल इंडिया या
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते सेठी साहब ने भी इस स्टॉक में खरीदारी की राय दी थी और तब वो भी आपको याद कर रहे थे कि जैन साहब ने भी इसे जेम्स के तौर पर कई बार रिकमेंड किया है।
हाँ हाँ,
तो दो सौ सत्तासी रुपये वाला विनाइल केमिकल या विनाइल इंडस्ट्री यहाँ खरीदारी करने की राय है। सियाराम, मोंटे कार्लो ये कुछ और स्टॉक है और कुछ और एफएमसीजी शेयर जो आपने बताए जैन साहब एक बार फिर से बताइए जरा एफएनओ वाले।
आईटीसी और एचयूएल ये दोनों बहुत बढ़िया लग रहे हैं और रिलायंस इंडस्ट्रीज इस पे बहुत जबरदस्त कॉन्फिडेंस आ रही है स्टॉक पे।
तो दिग्गजों में ITC, HUL, RIL, vinyl chemicals इस हफ्ते की टॉप पिक रहेगी जैन साहब की तरफ से। साथ ही Bayer crop sciences, Siyaram silk और मोंटे कार्लो ये भी काउंटर्स हैं जो जैन साहब को हैं पसंद। अ, कई सारे और स्टॉक्स हैं जो आज एक्शन में रहने वाले हैं। एनएमडीसी, जरा इस पर डालिए नजर क्योंकि खबरों के हिसाब से इन्होंने दामों में कटौती करी है और कटौती तो ठीक है, बड़ी कटौती करी है, अप टू पच्चीस परसेंट तक की कटौती अ, कुछ प्रोडक्ट्स में इन्होंने करी है। अ, सुमित जी, चार्ट्स पर क्या राय है सर एनएमडीसी की?
दीपांशु, एनएमडीसी ने पिछले एक डेढ़ महीने या दो महीने के अंदर ऊपरी लेवल से अच्छा खासा दबाव दिखाया है। स्टॉक का जो नीचे में सपोर्ट 120 के आसपास बन रहा है। कोई भी डिप अगर आता है दो चार रुपए का तो लोअर लेवल पे इसमें खरीदारी बनेगा। ऊपर में 130 का लेवल एक बार ये कन्विंसिंगली तोड़ दे 130, तो उसके बाद स्टॉक के अंदर मोमेंटम बनेगा और 140 से 145 रुपए तक के लेवल शॉर्ट टर्म में एनएमडीसी में देखने को मिलेंगे। तो डिप में खरीदारी करें आने वाले 15-20 दिनों के लिए।
ओके, तो यह है आपके लिए एनएमडीसी, नजर रखिए इस पर, यहाँ पर दामों में कटौती हुई है। नजर रखिए एल्यूमिनियम काउंटर्स पर भी, हिंडाल्को नालको दोनों फोकस में रहेंगे क्योंकि मलेशिया से इंपोर्ट होने वाले एल्यूमिनियम प्रोडक्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगेगी। सिफारिश के बावजूद आ, सरकार यहाँ पर ड्यूटी नहीं लगाने वाली है। विश्वेश जी, हिंडाल्को का चार्ट कैसे लगता है 400 के आसपास?
देखिए दीपांशु, एक चीज तो तय है कि स्टॉक वीक है, 630 से करेक्ट हुआ है और कोई मेजर पुल बैक नहीं आया और अभी लास्ट डेढ़ दो वीक से एक कंसोलिडेशन है। मुझे लगता है शायद ये कंसोलिडेशन नीचे की ओर ब्रेकडाउन करेगा, तो यहाँ पे शायद बिकवाली का व्यू बना सकते हैं। वंस 400 लेवल ब्रीच मुझे लगता है 407 408 के स्टॉप लॉस से यहाँ पे बेचना चाहिए। 380 तक के मुझे लगता है हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं हिंडाल्को में। तो ओवरऑल रिव्यू बेरिश है, मुझे लगता है sell on rise is a better strategy in Hindalco.
Himanshu ji, Nalco के चार्ट पर आपकी राय सर?
Deepanshu ji, similar chart setup है जैसे अभी हिंडाल्को का जिक्र हुआ। स्टॉक लगभग 130 132 के लेवल से एक वर्टिकल डिक्लाइन दिखाता हुआ नजर आ रहा है। One way sharp sell off देखने को मिला है और जो पिछले तीन हफ्तों का जो पुल बैक जिसको अटेम्प्ट करने की हम कह सकते हैं कि कोशिश हुई थी, वो बहुत ही एक छोटा सा एक सबल रिबाउंड है, जिसका मतलब कि जो बियर्स हैं वो अभी भी यहाँ पर काफी एक्टिव हैं। तो मेरा मानना है कि कोई भी पुल बैक स्टॉक में आता है तो एग्जिट करने की एक अपॉर्चुनिटी है as far as trading positions are concerned और शॉर्ट्स लिए जा सकते हैं। नियर टर्म में मेरा मानना है कि इंपॉर्टेंट इमीडिएट सपोर्ट जोन लगभग पचासी रुपए के आसपास है, तो मुझे लगता है कि स्टॉक में 80, 80, पचासी रुपए तक के लेवल्स की डाउनसाइड आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है। फिलहाल सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी यहाँ पर लेकर एक व्यू करके ट्रेडिंग को अप्रोच किया जा सकता है।
एब्सोल्युटली, तो मेटल काउंटर्स तो कमजोर लग ही रहे हैं इस समय और साथ ही कोयला मंत्रालय की तरफ से भी चुनिंदा कंपनीज को नोटिस भेजा गया जिसमें हिंडाल्को भी शामिल है। पूनावाला फिनकॉर्प, जैन का, जैन साहब आपके रेडार पर है, राहत आई है, इनके जो एमडी हैं अभय भुटाड़ा साहब, उस पर जो सेबी ने रोक लगाई थी वो वापस ले ली है। आ, पहले मैग्मा फिनकॉर्प थी ऑफकोर्स और उससे रिलेटेड कुछ इनसाइडर ट्रेडिंग के आरोप थे, पर वो पूरा ऑर्डर वापस ले लिया है, मार्केट बैन हटा दिया गया है। आ, कैसे देखेंगे सर पूनावाला फिनकॉर्प को?
नहीं, कंपनी के लिए तो एक पॉजिटिव न्यूज है और देखिए ये इनके ऊपर वो लगाया गया था इनसाइडर इन्फो क्या वो, और सेबी ने वीकेंड पे शायद फ्राइडे या सैटरडे को इसके ऊपर वो आई थी और, और भी एक और न्यूज थी, सो दोनों न्यूज को मैं पढ़ रहा था। बट फिर भी मुझे ये लगता है कि मैं बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हूँ। मैं पूनावाला फिनकॉर्प हालांकि हमारे पैनल पे चैनल पे काफी लोगों ने रिकमेंड किया और ये स्टॉक चला भी है, but I am not that very confident. मुझे ऐसा लगता है कि देखिए जो प्योर एनबीएफसी और जो जिनमें इनहेरेंटली एनबीएफसीज है वो तो बहुत बढ़िया करे। और यहाँ पे क्या है, ठीक है प्रमोटर का बैकग्राउंड अब बहुत स्ट्रांग आया, बहुत सारे फंड्स आएंगे, बहुत बड़े बेनिफिशियरी रहे हैं कोरोना काल के, तो उन्होंने अपना फंड्स और डाइवर्सिफिकेशन किया है। बट समहाउ मुझे लगता है कि जहां पे skin in the game promoter का खुद का नहीं होता है वो कंपनीज में मुझे थोड़ा वो लगता है। But anyways it's a good call, finance companies अच्छा करेंगी मुझे आने वाले दिनों में। सो जिन्होंने ले रखा वो होल्ड करें, and this particular news is positive, but otherwise from my side मुझे बहुत कन्विक्शन इस आइडिया में नहीं आता।
चलिए, जैन साहब का उतना कन्विक्शन नहीं है, बट खबर तो ऑफकोर्स अच्छी है। चार्ट्स पर क्या कोई रिएक्शन आ सकता है? कुणाल जी, पूनावाला फिनकॉर्प चार्ट पर कैसा लगता है सर?
देखिए, यहाँ पर एक करेक्शन आया बाजार के साथ दीपांशु, और करेक्शन आने के बाद एक बड़ा मजबूत सपोर्ट रीजन है 240 के आसपास, बिल्कुल उन्हीं स्तरों से हमने इसमें वापस बाउंस आते हुए देखा है। तो मुझे लगता है कि स्टॉक वापस से 300-320 के लेवल्स दिखा सकता है। तो मेरी राय में जिनके पास पोजीशन है बिल्कुल बने रहना चाहिए, और एक स्टॉप लॉस अगर आप रखना चाहें तो मौजूदा स्तरों के हिसाब से 245 के आसपास स्टॉप लॉस रखें, और ऊपर मुझे लगता है कि काफी बड़ा अपसाइड मुमकिन है, तो 280, 300 के लेवल्स भी स्टॉक में आते हुए दिखेंगे।
ओके, तो पूनावाला फिनकॉर्प आज ऑफकोर्स खबर के दम पर शायद स्टॉक थोड़ा एक्शन में आ सकता है, इस पर रखेंगे नजर। नजर है आईएफएल वेल्थ और एंजल वन पर भी, यहां पर भी सेबी का एक्शन आया है। एक्चुअली 2021 का फ्रंट रनिंग मामला है, उसके हिसाब से एक आईएफएल म्यूचुअल फंड के डीलर और एक एंजल वन के सब ब्रोकर पर एक्शन लिया गया है, पांच साल का मार्केट बैन लगाया गया है। आईएफएल वेल्थ, बंसल जी, इसके चार्ट पर कोई राय सर?
दीपांशु, यहाँ पर हायर वेल्थ में देखें तो टेक्निकल स्ट्रक्चर तो दीपांशु ठीक है, स्टॉक में रुझान हायर टॉप हायर बॉटम्स का ही है और नीचे में एक मेजर सपोर्ट है 1520 का, 1537 के अराउंड की क्लोजिंग है, 1520 एक मेजर सपोर्ट है, तो इन लेवल्स पे नजर रखनी चाहिए। अगर 1520 के लेवल्स टूटेंगे तब यहाँ पर एक करेक्शन देखने को मिलेगी टुवर्ड्स 1460, 1450 तक की करेक्शन देखने को मिलेगी और ऊपर में 1560, 1565 एक हर्डल है, ये लेवल्स टूटेंगे तब एक अपमूव देखने को मिलेगा, तो इन लेवल्स पे नजर रखने की राय होगी।
हम्म, तो यह है आपके लिए आईएफएल वेल्थ और इसके साथ ही एंजल वन पर भी रखिए नजर। नजर रखिए साइंट पर। अभी अभी खबर आ रही है सेल्फी नेट या सेल्फी नेट करके एक कंपनी है जिनका ये अधिग्रहण करने जा रहे हैं, तो ये एक खबर आती हुई दिख रही है साइंट की तरफ से। ये अधिग्रहण के लिए एक करार कर दिया गया है, चार करोड़ यूरो में ये एक्विजिशन करने जा रहे हैं। तो ये अभी अभी साइंट के लिए आपको खबर आती हुई दिख रही है, ये स्टॉक भी आपके रेडार पर रहना चाहिए। कुणाल जी, जरा एक बार चार्ट भी पुल अप कर लें साइंट की, कैसा लगता है सर ये काउंटर? चार करोड़ यूरो में ये एक एक्विजिशन करने जा रहे हैं सर।
देखिए चार्ट अच्छा है दीपांशु, स्टॉक में हालांकि काफी अच्छा करेक्शन हुआ है, सारे आईटी स्टॉक्स करेक्ट हुए हैं, ये भी करेक्ट हुआ है, लेकिन अच्छी बात यह है कि साढ़े सात सौ के आसपास एक सपोर्ट दिखता है और ये काफी अहम सपोर्ट है। पहले बड़ा रेजिस्टेंस था ये और अब ये सपोर्ट का काम दे रहा है, तो इन स्तरों पर मुझे उम्मीद है कि स्टॉक में वापस से इन्हीं लेवल्स के आसपास से रिबाउंड बन सकता है। तो एक थोड़ा सा लिबरल स्टॉप लॉस 750 के नीचे रख करके मुझे लगता है बाय करना चाहिए और ऊपर मुझे लगता है स्टॉक साढ़े नौ सौ के लेवल्स भी दिखा सकता है दोबारा से, तो 950 का टारगेट रहेगा, 750 के नीचे स्टॉप लॉस रखकर खरीदारी कराएं।
बिल्कुल, हालांकि फ्राइडे को कुछ खास नहीं किया, बट रिसेंटली हमने देखा है आईटी में रिवर्सल आया है और पोजिशनल तौर पर तो अच्छा लग रहा है। देखते हैं इस खबर के बाद क्या आज स्टॉक ट्रेड में भी रिएक्ट करता है या नहीं। एक और इंटरेस्टिंग स्टॉक ग्यूफिक बायो, जैन साहब जरा इस पर नजर डालें। यहाँ पर जो इनके प्रमोटर हैं जयेश चौकसी साहब, उन्होंने आधे परसेंट हिस्सेदारी बेची है, एक जून को ओपन मार्केट में बेचे थे। आपके रेडार पर भी रहा है, आपका तो जेम स्टॉक भी रहा है सर, कोई राय ग्यूफिक बायो पर?
या, या बिल्कुल, थैंक यू दीपांशु जी आपको याद रखने के लिए। और Gufic one of my favourite stocks रहा है फार्मा में, और मैंने ये स्टॉक को काफी निचले लेवल्स पर रिकमेंड किया और वहां से एक अच्छा राइज देने के बाद एक अच्छा खासा करेक्शन भी है। आ, ठीक है, मतलब अगर ये इन्होंने प्रमोटर्स ने बिकवाली किया तो मुझे नहीं लगता इसका कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट वैसे स्टॉक के प्राइस पे पड़ना चाहिए, क्योंकि इनका 75.48% प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग है, तो I think due to compliance reason हो सकता है कि उन्होंने नीचे लाया। बाकी एफ I I, D I I सबने अभी इन दिनों में स्टेक बढ़ाई है इसमें, और पब्लिक में भी नाम देखते हैं तो काफी अच्छे नामी गिरामी इन्वेस्टर्स इन्वेस्टेड है। सो फंडामेंटल्स बहुत ही बढ़िया है, वैल्यूएशन सस्ते हैं एंड रिजल्ट्स भी बढ़िया थे। सो आई थिंक इस स्टॉक को बिल्कुल uh, लेना चाहिए, क्योंकि पिछले मार्च का जो क्वार्टर था वो बहुत बढ़िया था uh, 2021 मार्च के मुकाबले। So I am confident on the stock, और बिल्कुल इस स्टॉक को इन लेवल्स पे लेके 290-300 के टारगेट के लिए होल्ड करना चाहिए, जिन्होंने मेरे रिकमेंडेशन पे लिया और जिन्हें लेना है वो लोग भी बाय कर सकते हैं इन डिप्स।
ओके, तो ये है आपके लिए ग्यूफिक बायो, नजर रखिए। प्रमोटर ने हिस्सेदारी बेची है बट कोई बात नहीं, खरीदारी आप करके चल सकते हैं। जैन साहब का कन्विक्शन है इस काउंटर पर। ऐसी कुछ और स्टॉक्स पर भी करनी है बातचीत और कुछ और खबरों पर को भी करना है एनालाइज। आइए करने के लिए करते हैं शुरुआत फर्स्ट ट्रेड की हेडलाइंस के साथ।